केंद्रीय कर्मचारियों के लिए गुड न्यूज़ मिलेगा बढ़ा हुआ डीए छह महीने के एरियर अगस्त में खाते में बढ़कर आएगी सैलरी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। लेटेस्ट अपडेट निकलकर सामने आ रही है। जी हाँ दोस्तों, डीए को लेकर और छह महीने का जो आपका एरियर है उसको लेकर। तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताएँगे। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। अगर आपने हमारे चैनल पर फ़र्स्ट टाइम विज़िट किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। जो भी न्यूज़ आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच के। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि दोस्तों, इसमें बताया जा रहा है कि 28 लाख केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनरों के लिए गुड न्यूज़ है। यानी कि अगस्त की सैलरी और जो पेंशन में उछाल आने वाला है। हाल ही में योगी सरकार द्वारा तीन परसेंट डीए बढ़ाने जाने के बाद अब अगस्त में चौंतीस परसेंट महँगाई भत्ते का लाभ मिलने जा रहा है। चूँकि नया डीए जनवरी 2022 से लागू किया गया है और ऐसे में छह महीने का एरियर भी जुलाई की सैलरी के साथ ट्रांसफ़र किया जाएगा। इस संबंध में पहले ही आदेश जारी कर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, दरअसल जुलाई में यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार राज्य के 16 लाख कर्मचारी और 12 लाख पेंशन के महँगाई भत्ता और महँगाई राहत में तीन परसेंट की बढ़ोतरी के आदेश दिए गए हैं। इसके तहत अब राज्य कर्मचारी को 31 के स्थान पर चौंतीस परसेंट डी डी का लाभ मिलेगा। यह एक जनवरी 2022 से लागू होगी। ऐसे में जनवरी से जुलाई तक का छह महीने का डीए एरियर भी पीएफ खाते में जमा किया जाएगा। यानी कि अगस्त महीने में आने वाली सैलरी में नए डीए सैलरी हाइक और एरियर का लाभ मिलेगा। राज्य सरकार के आदेशानुसार राज्य सरकार के जो कर्मचारी के महँगाई भत्ते का छह महीने का एरियर आयकर और सरचार्ज की कटौती के बाद भविष्य निधि खाते में जमा किया जाएगा। एनपीएस यानी कि राष्ट्रीय पेंशन योजना से जुड़े अधिकारी और कर्मचारी को मिलने वाला महँगाई भत्ते का एक जनवरी से 30 जून तक के एरियर की 10 परसेंट राशि कर्मचारी के टीयर वन खाते में जमा की जाएगी। शेष जो 90 परसेंट राशि कर्मचारी और अधिकारी को नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट के रूप में दी जाएगी। राज्य सरकार एवं नियोक्ता की ओर से एरियर के 14 परसेंट के बराबर अंशदान टीयर वन पेंशन खाते में जमा किया जाएगा। जो कर्मचारी 1 जनवरी 2022 के बाद सेवानिवृत्ति हो चुके हैं अथवा अगले छह माह में सेवानिवृत्ति होने वाले हैं, उनके महँगाई भत्ते की पूरी धनराशि का भुगतान नगद किया जाएगा। पेंशन्स और जो फैमिली पेंशनर्स हैं, उनको भी बड़े दर से महँगाई राहत दिए जाने के साथ अखिल भारतीय सेवाओं के पेंशन और फैमिली पेंशनर्स को भी बड़े दर से महँगाई भत्ता देने का शासनादेश भी जारी कर दिया गया है। कितनी होगी दोस्तों आपकी सैलरी, वो भी एक एग्जांपल के थ्रू बताया गया है कि अगर आपकी जो बेसिक सैलरी है वो अठारह हज़ार रुपये है तो जो एरियर की कैलकुलेशन की जाए तो आपकी सैलरी में पाँच सौ चालीस रुपये तक का इजाफा किया जाएगा। अभी कर्मचारी को पाँच हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये डीए मिल रहा है, जो इकतीस परसेंट के हिसाब से है दोस्तों। इसमें तीन परसेंट की और बढ़ोतरी हुई है तो जो आपकी सैलरी है दोस्तों वो छः हज़ार एक सौ बीस रुपये मिलेगी।
मतलब कि कर्मचारी की जो सैलरी है वो पाँच सौ चालीस हज़ार रुपये का इजाफा हुआ है। जनवरी में जून यानी कि दोस्तों इसमें छः महीने का जो एरियर का हिसाब है तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये आएंगे। कर्मचारी आपकी सैलरी के हिसाब से डी का कैलकुलेशन भी कर सकता है। दोस्तों ये थी आज की मेरी लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में बड़ी अपडेट के साथ। तब तक के लिए आप सभी को हमारी ओर से जय हिंद, जय जवान, जय किसान।